हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारी class में। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator. आप देख रहे हैं हमारी class current affair show. I hope guys कि आप अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और खूब पढ़ाई कर रहे होंगे। Good morning guys, good morning, good morning. सबका स्वागत है हमारी class में। कैसे हैं आप लोग? चलिए दोस्तों, आज है 12 जून और हमारे पास कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन है, हम सारे इन्फॉर्मेशन की बात आपसे करेंगे। लेकिन गाइस सबसे पहले हम बात करेंगे आज के अपने मोटिवेशनल कोट से दोस्तों। और जो हमारा आज का मोटिवेशनल कोट है, ये काफ़ी कुछ आपको सिखाएगा दोस्तों। यहाँ पे लिखा हुआ है कि always make a total effort even when the odds are against you. दोस्तों ये जो हमारी लाइफ होती है ना विद्यार्थियों की, ये बड़ी ही कॉम्प्लिकेटेड होती है, है ना दोस्तों। अभी हम बच्चे ही तो होते हैं ना यार, लेकिन इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे ऊपर हो जाती हैं। हमें तैयारी करना है, सिलेक्शन लेना है, हमें दूसरों को जवाब देना है। हम प्रयास करते हैं सिलेक्शन लेने का दोस्तों। लेकिन गाइस एक बात हमेशा सोचनी चाहिए, जब हम तैयारी करते हैं तो क्या जो एफर्ट हमें पूरे देने हम दे पा रहे हैं? फॉर एग्जाम्पल मॉक टेस्ट की बात कर लेते हैं। जब आप लोग मॉक टेस्ट देते हो तो ऐसा होता है ना कि बीच में आपको बोरियत होने लगती है। हमने क्वांट कर लिया, अब रीजनिंग बोर होने लगे। हमने रीजनिंग कर लिया, क्वांट में बोर होने लगे। कोई किसी दोस्त से कॉल आ गया, किसी ने हमें बाहर बुला लिया, है ना। तो आप जरा देखो कि मॉक टेस्ट भी क्या आप पूरा दे पा रहे हो प्रॉपर, एक घंटे का, दो घंटे का, ठीक है। इसके अलावा जब जब आप प्रिपरेशन करते हो बेटा, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें आती हैं ऑब्स्टिकल, जैसे किसी की शादी पड़ गई दोस्तों, कहीं कुछ फेस्टिवल आ गया कुछ, है ना। तो इसमें भी हमारे जो एफर्ट होते हैं वो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट होते हैं, और ऐसा होता भी है। लेकिन बेटा इन्हीं चीज़ों को हमें संभालना है, कुछ हमें सेक्रीफाइस करना पड़ेगा अपनी लाइफ में, वरना हमें कुछ मिलेगा नहीं दोस्तों। थोड़ी सी टाइम है, एक साल, दो साल का, तीन साल का, जिसमें आपको करना है सेक्रीफाइस और आपको अपने आप को बड़ा बनाना है। डेली बेसिस पर आपको अपने आप को डेवलप करना है दोस्तों, और हमेशा आपको पूरा प्रयास करना है, चाहे वो मॉक टेस्ट हो, चाहे आपका एग्जाम हो, या चाहे आप तैयारी कर रहे हो दोस्तों, आपको हमेशा अपना हंड्रेड परसेंट देना है, है ना। और ये आप देते होंगे मुझे मालूम है, तो बस इसमें थोड़ा सुधार करते जाइए और एक दिन आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा, है ना। चलिए गाइस, तो शुरू करते हैं अपना सेशन आज का। और हमारे पास कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन है आज, वो हम सारे इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे। तो पहली इन्फॉर्मेशन हमेशा की तरह हमारी रैंकिंग रिपोर्ट और इंडिसेस दोस्तों, जहां पर आपको हम दिखाने वाले हैं। देखिए दोस्तों, यहां पर हम बात करेंगे विश्व के और भारत के सबसे महंगे शहर किनके लिए, प्रवासियों के लिए बेटा। यहाँ प्रवासी का मतलब बेटा क्या होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मैं मिर्ज़ापुर से बिलोंग करता हूँ, मेरा होम टाउन वहाँ है, लेकिन मैं नोएडा में रह रहा हूँ जॉब के लिए दोस्तों, तो एक तरह से मैं प्रवास कर रहा हूँ, है ना गाइस। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, Mumbai most expensive city for expat in India दोस्तों। तो विदेशियों की बात यहाँ पे हो रही है। फॉर एग्जाम्पल कोई फॉरेनर है जो भारत में रहने के लिए आता है, तो उसके लिए मुंबई सबसे महंगा शहर है दोस्तों। लेकिन ध्यान रहे, यहाँ पर हम वर्ल्ड लेवल की बात भी करेंगे, तो बेसिकली प्रवास का मतलब यहाँ पर विदेशों की बात हो रही है। तो जो विदेशी भारत में आते रहने के लिए, उनके लिए सबसे महंगा शहर मुंबई है दोस्तों, ठीक है। एक बार देखते हैं पूरी इंफॉर्मेशन गाइस।
तो इन्फॉर्मेशन क्या है, हम क्या पढ़ रहे हैं, जो रिपोर्ट हम पढ़ रहे हैं उसका नाम क्या है, उसका नाम है कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे 2023 बेटा। हाँ, यानी अगर आप रहते हैं कहीं पर तो क्या कॉस्ट पड़ रही है आपकी, तो कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे 2023 दोस्तों, पब्लिश बाय द मर्सर बेटा, मर्सर एक संस्था है, पब्लिश बाय द मर्सर, और टोटल सिटीज 2 टू 7 लिए गए हैं पूरे वर्ल्ड के। तो 227 शहर पूरे इसमें लिए गए इस, इस सर्वे में दोस्तों। तो कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे 2023 publish by the Mercer and total cities जो है यहाँ पे वो 227 लिए गए हैं दोस्तों। ठीक है, आइए बात करते हैं गाइस। तो पहली स्लाइड में हमें इंफॉर्मेशन क्या मिली दोस्तों, तो पहली स्लाइड में हमें इंफॉर्मेशन मिल रही है कि Mumbai has rank the most expensive city in India for expatriate दोस्तों। यानी जो प्रवासी विदेशी होते हैं उनके लिए मुंबई सबसे महंगा शहर है रहने की बात करें तो मुंबई। तो भारत में मुंबई सबसे महंगा शहर है, भारत की बात कर रहे हैं यहाँ केवल। ठीक दोस्तों, अच्छा आगे देखते हैं। बट गाइस अगर हम बात करते हैं the Mercer cost of living survey, Mumbai has been position at 147 in the global ranking दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो मुंबई सबसे महंगा शहर है, लेकिन अगर हम दुनिया की बात करते हैं तो दुनिया में मुंबई 147 नंबर पे आता है, तभी वो सस्ता है ना। तो मुंबई 147 पर आता है दुनिया में। तो ये इंफॉर्मेशन आपको दी जा रही है बेटा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। देखिए अब क्या बोला गया है, अगर हम दुनिया की बात करें, ग्लोबल लेवल की बात करें तो हांगकांग नंबर 1 पर है गाइस, ठीक, सिंगापुर नंबर 2 पर है और ज्यूरिख, ठीक दोस्तों, ये नंबर 3 पर है। तो अगर हम शहरों की बात करें तो हांगकांग सबसे महंगा शहर है। अगर आप विदेशी हैं, आपको रहना है तो हांगकांग सबसे महंगा शहर है। नंबर 2 पे सिंगापुर है और नंबर 3 पे ज्यूरिख है। ये तीनों फर्स्ट सेकंड थर्ड नंबर पे आते हैं। आपको दिखाता हूँ, देखिए दोस्तों यहाँ पे तो list of the top 5 most expensive city globally की हम बात कर रहे हैं। तो नंबर 1 पर है हांगकांग, नंबर 2 पे है सिंगापुर, नंबर 3 पे ज्यूरिख, नंबर 4 पर जिनेवा, नंबर 5 पे बेसल और नंबर और सबसे सबसे सस्ता शहर है इस्लामाबाद। वहाँ कौन जाएगा रहने के लिए? हाँ, इस्लामाबाद, ठीक है, ये सबसे सस्ता शहर है, मतलब ये 2 टू 7 नंबर पे है। तो Hong Kong, Singapore, Zurich, Geneva, Basel, यानी गाइस थर्ड फोर्थ फाइव ये आते हैं from the Switzerland. Zurich, Geneva, Basel. Number 1 पर हांगकांग, नंबर 2 पर सिंगापुर। तो Hong Kong, Singapore, Zurich, Geneva, Basel, ये 5 शहर सबसे महंगे हैं विदेशियों के लिए। और सबसे सस्ता शहर है इस्लामाबाद फ्रॉम द पाकिस्तान दोस्तों। ठीक है, अच्छा अब गाइस यहाँ पर हम क्या बात करेंगे, हम यहाँ बात करेंगे इंडिया के दोस्तों। तो इंडिया के टॉप 6 शहर जो सब महंगे हैं, मतलब नंबर 1 पर मुंबई है भारत में, लेकिन ग्लोबल पे ये 147 नंबर पे है। ठीक, इंडिया में नंबर 2 पर दिल्ली है बेटा, ठीक है, लेकिन ग्लोबल पे 169। नंबर 3 पर आपका चेन्नई है, लेकिन ग्लोबल लेवल पे 184। नंबर 4 पे आपका बेंगलुरु है, लेकिन ग्लोबल पे 189। उसके बाद हैदराबाद पांचवें पे है, कोलकाता छठवें पर है और सातवें पे पुणे है। 7 शहर हैं, ठीक।
तो इंडिया के सात शहर जो सबसे ज़्यादा महंगे हैं प्रवासियों के लिए, ठीक है। तो नंबर एक पर आपका मुंबई है, नंबर टू पे दिल्ली है, नंबर थ्री पे चेन्नई है, नंबर फोर बेंगलुरु है और नंबर फाइव हैदराबाद है। आप पांच तक याद कर लो, बहुत है आपके लिए। और इनकी ग्लोबल रैंकिंग 147, 169, 184, 189 एंड 202। आप केवल पांच याद कर लो, ये भी आपके लिए काफ़ी होगा दोस्तों। तो यहाँ पे हमने आपको इंडिया के भी टॉप फाइव शहर जो सबसे महंगे हैं और इनकी ग्लोबल लेवल पे रैंकिंग क्या है वो आपको हम दिखा रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन। बेटा अगर आपको यकीन ना आए, ठीक है, आप पिछले साल का ग्रामीण बैंक का पेपर उठा कर देखना, उसमें क्वेश्चन पूछा गया कॉस्ट ऑफ लिविंग पर। तो that time Vienna था, वियना, तो वो एग्जाम में क्वेश्चन आया, सेम क्वेश्चन आया। तो पिछले साल आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन बन चुका है इसी टॉपिक से। तो इस बार सबसे महंगा शहर जो है आपका भारत में मुंबई है, लेकिन ग्लोबल लेवल की बात करें तो सबसे महंगा शहर बेटा कौन सा है जो हमने आपको दिखा दिया, हांगकांग बेटा, ठीक। पिछले साल आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन बना हुआ था, तो इस साल भी यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों बन सकता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ठीक है, तो हमने इसमें क्या पढ़ लिया, एक बार पूरी इन्फॉर्मेशन ध्यान से देख लीजिए ताकि आपका रिवीजन हो जाए दोस्तों। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे 2023 published by the Mercer and total 227 शहर लिए गए बेटा, ठीक है। पहली स्लाइड में इंफॉर्मेशन थी कि भारत की बात करते हैं तो मुंबई सबसे महंगा शहर है। सेकंड स्लाइड में बताया गया कि मुंबई 147 नंबर पे है ग्लोबली दोस्तों। फिर हमने टॉप फाइव शहर की बात की तो Hong Kong, Singapore, Zurich, Geneva, Basel. सबसे सस्ता शहर जो है वो इस्लामाबाद है, टू टू सेवन बेटा। और फिर हमने बात की इंडियन सिटीज़ की, तो नंबर एक पर आपका मुंबई है, नंबर टू पे आपका दिल्ली है, नंबर थ्री पर चेन्नई है, नंबर फोर पे बेंगलुरु है और नंबर फाइव पे हैदराबाद है। इनके ग्लोबल रैंकिंग की बात करें बेटा, तो इनकी जो ग्लोबल रैंकिंग है वो कितनी है, one four seven, one six nine, one eight four, one eight nine and two zero two, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो यहाँ पे हमारी पहली इंफॉर्मेशन पूरी तरीके से कंप्लीट होती है। I hope कि आप भी खुश होंगे। जब इंफॉर्मेशन ईजी होती है और कंप्लीट हो जाती है तो बड़ी खुशी हो जाती है, हमने क्या तो पा लिया ज़िंदगी में, है ना। चलिए, पाना बहुत ज़रूरी होता है, है ना। लाइफ में गोल जो होते हैं बड़े अचीव करने बहुत ज़रूरी होते हैं। जब हमारे गोल अचीव हो जाते हैं तो हमने लाइफ में कुछ किया है। मैं यहाँ पढ़ाई की बात कर रहा हूँ फिलहाल, है ना बॉयज़। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, और अब बात करते हैं आपसे न्यूज़ नंबर टू की। हाँ, उसके पहले आपको हम कराएंगे रिवीजन दोस्तों। जैसे गाइस फॉर एग्जाम्पल हमने एक रिपोर्ट पढ़ाई थी, सिक्सटी फर्स्ट एडिशन था, top 500 global super computing list, है ना बेटा, जहां पे बेटा आपका इंडिया का ऐरावत 75 नंबर पे था and top by the frontier USA दोस्तों।
है ना, याद है ना। अच्छा, दूसरा बेटा एनुअल मिसरी इंडेक्स, ये हैंके ने पब्लिश किया था और इसमें भारत को 103वां नंबर मिला था और जिम्बाब्वे यहाँ पे टॉप पे था बेटा। ये इन्फ्लेशन को लेके था, पढ़ाया था मैंने आपको। और देखिए fifth edition Time Higher Education Impact Ranking दोस्तों, हाँ ये टाइम्स ग्रुप ने पब्लिश किया बेटा, जिसमें अमृत विश्व विद्यापीठ कोयम्बटूर तमिलनाडु बेटा ये बावनवें नंबर पे था and top by the Western Sydney University Australia, इसने टॉप किया था। तो ये कुछ रिवीजन पॉइंट हैं जो हमने आपको पहले पढ़ाए हुए हैं, आपको बस रिवाइज हम करवा रहे हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए गाइज आगे बढ़ते हैं। अब हमारा नेक्स्ट सेगमेंट दोस्तों जो है अपॉइंटमेंट का और रिजाइन का। यहां पर दोस्तों हम क्या बात करेंगे गाइज, अभी आप लोग जब ग्रामीण बैंक का फॉर्म भर रहे होंगे तो एक नई चीज बार आई सिबिल रिपोर्ट की बेटा। तो ग्रामीण बैंक ने साफ साफ बोला है कि आपका जो स्कोर है वो 650 से उसके ऊपर होना चाहिए सिबिल, है ना भाई सिबिल। तो ये सिबिल वर्ड बहुत लोग के लिए नया था। हालांकि अगर जो हमसे मुझसे पढ़ते हैं banking अवेयरनेस, तो कई बार हमने सिबिल की बात की अपने क्लास में, लेकिन जो बच्चे नहीं पढ़ते होंगे उनके लिए सिबिल एक नया शब्द होगा बेटा। तो सिबिल है क्या दोस्तों? तो सिबिल एक तरह का क्रेडिट ब्यूरो है बेटा। मतलब आप लोग जब भी कोई banking ट्रांजैक्शन करते हैं, अगर आपने कोई लोन लिया हुआ है फॉर एग्जांपल, या आपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करते हो, तो बेटा आपके ट्रांजैक्शन के हिसाब से आपका स्कोर बनता है। अगर आप टाइमली ईएमआई पे करने वाले इंसान हैं तो आपका सिबिल स्कोर अच्छा होता है, और अगर आप टाइमली अपना ईएमआई पे नहीं करते हैं तो आपका सिबिल स्कोर खराब हो जाता है। मेरा अपना खुद का सिबिल स्कोर चल रहा है साढ़े सात सौ। क्यों चल रहा है बेटा? जब आप तुरंत कोई लोन लेते हैं ना तो सिबिल स्कोर खराब हो जाता है। हालांकि मैंने कभी अपनी ईएमआई मिस नहीं की है, हाँ, तो मेरा सिबिल हमेशा 800 से होता है, लेकिन अभी साढ़े सात सौ है बिकॉज मैंने भी एक छोटा सा लोन लिया हुआ है, ठीक है इस। तो सिबिल स्कोर की बात हम कर रहे हैं दोस्तों। तो सिबिल का पूरा नाम क्या पता आपको दोस्तों? तो सिबिल का पूरा नाम बेटा क्या है? इसका नाम है आपका ट्रांस यूनियन सिबिल, ये नाम है बेटा, ठीक है। सिबिल, जो आप लोग सिबिल की बात करते हैं उसका पूरा नाम है ट्रांस यूनियन सिबिल। एग्जैक्टली में दोस्तों ट्रांस यूनियन ये यूएसए की एक संस्था है जिसने सिबिल को परचेस कर लिया था। तो सिबिल का पूरा नाम क्या है? ट्रांस यूनियन सिबिल बेटा, ठीक है दोस्तों। देखो तो TransUnion CIBIL appoint mister V Anant Raman, Anant Raman as the non executive chairman दोस्तों, ठीक है। तो ये उसी सिबिल की बात हो रही है। तो ट्रांस यूनियन सिबिल ने मिस्टर वी अनंत रामन रमन को गैर कार्यकारी चेयरमैन अपॉइंट किया है। दोस्तों एक बार आपके माइंड में क्वेश्चन आता होगा कि सर ये चेयरमैन और ये नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन क्या होता है, है ना गाइस। देखिए दोस्तों बेटा ऐसा होता है जब भी कोई बैंक होते हैं, हाँ, या नॉन banking फाइनेंशियल कंपनीज होती हैं, या फॉर एग्जांपल ये सब, तो जो कंपनी में पैसे की बात होती है दोस्तों, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बोला हुआ है दोस्तों कि आप लोग को बाहर से, मतलब कोई आपके ऑर्गेनाइजेशन का नहीं, कोई बाहर से भी एक बंदे को अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में शामिल करना चाहिए।
जिसे हम क्या बोलते हैं, नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, ताकि भाई हमको मालूम चले कि तुम्हारे कंपनी में क्या चल रहा है। भाई सिंपल सी बात है, अगर बैंक में हम किसी बाहरी व्यक्ति को अपॉइंट नहीं करेंगे तो बैंक के जो लोग हैं ना, ये पैसे को कहाँ पे मूव कर रहे हैं, कहाँ पे लोन दे रहे हैं, कहाँ नहीं दे रहे हैं, ये कैसे मालूम चलेगा। तो नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन का मतलब बेटा वो चेयरमैन पोस्ट ही होती है, लेकिन वो कंपनी का एम्प्लॉय नहीं होता है। लिखा है नॉन एग्जीक्यूटिव। दोस्तों एग्जीक्यूटिव का मतलब होता है एम्प्लॉय, है ना। तो नॉन एग्जीक्यूटिव मतलब वो कंपनी का एम्प्लॉय नहीं है, बाहर से अपॉइंट किया गया है। ठीक दोस्तों, वही है। तो ट्रांस यूनियन सिबिल ने मिस्टर वी अनंत रमन को अपॉइंट किया है अपना गैर कार्यकारी अध्यक्ष, मतलब नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन दोस्तों। हाँ, कभी कभी ये छोटे छोटे पॉइंट हम ध्यान नहीं देते, लेकिन हमें समझना चाहिए, है ना। मान लो कभी डाउट आ गया तो गाइस चलो, तो ये इंफॉर्मेशन थी हमारे पास। अब देखते हैं गाइस कौन अपॉइंट हुआ है। अपॉइंट हुए हैं मिस्टर वी अनंत रमन। किस पोस्ट पे? तो non executive chairman of the credit bureau trans union CIBIL दोस्तों, मतलब ट्रांस यूनियन सिबिल याद कर लो वापस। कौन रिप्लेस हुआ है? एमपी नायर। ये इतना बड़ा पॉइंट नहीं है, आप चाहें तो रिप्लेसमेंट को स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए, तो ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी दोस्तों। तो जहां पर हमने आपसे बात की मिस्टर वी अनंत रमन अपॉइंट हुए हैं non executive chairman of the CIBIL, trans union CIBIL दोस्तों। हाँ, तो ये हमारी इंफॉर्मेशन कंप्लीट गाइस, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर बात हुई है चेयरमैन की दोस्तों, तो ठीक है एक बार रिवाइज कर लेते हैं गाइस। देखो, तो chairman of the LIC guys कौन बने थे? Siddharth Mohanty. Chairman of the UPSC बेटा कौन बने थे? Doctor Manoj Soni. Chairman of the data security council of India ये बने थे Pramod Bhasin. Part time chairman of the Paytm payment bank Vijay Shekhar Sharma, he is the owner of Paytm ना, he is the owner of Paytm दोस्तों। हाँ, और देख लीजिए नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, chairman of the internet and mobile association of India Harsh Jain, है ना। Chairman of the steel authority of India, most important, answer is Amarendra Prakash. Amarendra Prakash दोस्तों, इन्होंने सोमा मंडल को रिप्लेस किया था, ठीक है। And chairman of the Andhra Pradesh Gramin Vikas bank mister K Pratapa Reddy, mister K Pratapa Reddy बने थे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमने आपको पहले पढ़ाया हुआ है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, वो सभी इंपॉर्टेंट है हालांकि, ठीक। देख लीजिए फिर से एक बार। और बेटा आपका ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ये हमने आपको रिवाइज करवा दिया। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हमारी अब नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की बात करें बेटा, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन मतलब नेक्स्ट सेगमेंट, हम banking फाइनेंस की बात करने वाले। रिपोर्ट इंडिसेस क्लियर है, अपॉइंटमेंट क्लियर है, रिवीजन पॉइंट हो चुके हैं, और अब हम बात करेंगे banking फाइनेंस एंड economy, जहां पे दोस्तों हमारे पास आपके लिए पहले इंफॉर्मेशन क्या है दोस्तों, ओईसीडी, नाम जानते हैं बेटा आप लोग ओईसीडी, पहले इसका नाम देखिए बेटा, ओईसीडी एक ऑर्गेनाइजेशन है, organisation of economic cooperation and development, organisation of economic cooperation and development, इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है दोस्तों। हाँ देखो दोस्तों, अगर आप बात करते हैं यूनेस्को की, यूनेस्को, यूनेस्को इसका भी हेडक्वार्टर पेरिस में है दोस्तों।
ठीक है, हमने आज बात की ओईसीडी की, ओईसीडी, ठीक, Organisation of Economic Cooperation and Development, इसका भी हेडक्वार्टर कहां पे बेटा? पेरिस में है। कल हमने, कल या परसों हमने आपसे इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की बात की थी बेटा ना, इसका भी हेडक्वार्टर पेरिस में है दोस्तों, है ना गाइस। तो पेरिस में बड़े इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं और भी हैं, हम आपको बस ये बता रहे हैं कि हमने जो जो पढ़ाया आपको, देखो इधर बीच पेरिस में हेडक्वार्टर, ठीक। तो लिखा बेटा क्या कि OECD raises India financial year 24 growth forecast a jot of 6%, jot to 6% guys, यानी सिंपल भाषा में बेटा तो ओईसीडी ने भारत का जो विकास है दर उसको 6% प्रोजेक्ट किया है फॉर द फाइनेंशियल ईयर 24। फाइनेंशियल ईयर 24 का मतलब 23-24 की बात हो रही है जिसमें हम जी रहे हैं इसमें बेटा, है ना। देखो तो यहां पर हम क्या बात करें बेटा, तो यहां पर ओईसीडी ने क्या बोला है, ओईसीडी ने बोला है कि इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है फाइनेंशियल ईयर 24 भाई, मतलब बात हो रही है 23-24 की, तो 23-24 में हमारी ग्रोथ रेट 6% रहेगी बेटा, इन्होंने बोला। और इन्होंने बोला कि हमारे पास टाइम मशीन भी है, हम बता दे रहे हैं कि अगले साल भारत की ग्रोथ रेट 7% रहेगी दोस्तों, ठीक है। बहुत सिंपल सा पॉइंट है। तो ओईसीडी के बारे में हमने स्टैटिक ये बताया कि इसका हेडक्वार्टर पेरिस में। तो ओईसीडी ने बोला है कि फाइनेंशियल ईयर 23-24 के लिए भारत की ग्रोथ रेट रहेगी 6% और फाइनेंशियल ईयर 24-25 के लिए भारत की ग्रोथ रेट रहेगी 7%। तो ये बोला है ओईसीडी ने। ओईसीडी एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है बेटा, तो उसका डेटा आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। हेडक्वार्टर कहाँ पे? पेरिस में, मालूम है आपको दोस्तों, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ेंगे। अब न्यूज़ नंबर 2 की बात करेंगे। न्यूज़ नंबर 2 आपका काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे सिडबी की बात हो रही है। सिडबी, सिडबी यानी small industries development bank of India, SIDBI. SIDBI का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? लखनऊ में है ना दोस्तों। SIDBI launches mission evolve, mission evolve, हाँ, to finance MSME for the electric vehicle दोस्तों, ठीक है। तो देखो यहां पे क्या बोला गया, यहां पे बोला गया कि सिडबी ने, सिडबी ने एक मिशन लॉन्च किया बेटा। मिशन का नाम क्या है? मिशन मिशन इवॉल्व, ताकि जो हमारे देश में एमएसएमई है, जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज है बेटा, भाई सिंपल सी बात है, कंपनी है, तो इन कंपनी को भी ट्रांसपोर्टेशन के लिए गाड़ियां चाहिए, तो इनको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मिल जाएं, इसके लिए सिडबी लोन बांटेगा अंडर द मिशन इवॉल्व। लिखा है ना देखो, SIDBI launches mission evolve to finance, मतलब लोन देना किसको? एमएसएमई को, किसके लिए? फॉर द इलेक्ट्रिक व्हीकल दोस्तों। यानी सिडबी चाहता है कि जो एमएसएमई है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल का यूज करें, लेकिन जो एमएसएमई कंपनी के मालिक हैं उनका पूछना यह है, ठीक है हम इलेक्ट्रिक व्हीकल यूज करेंगे बट पैसे कहां से मिलेंगे हमें? तो सिडबी ने बोला हम तुम्हें लोन देंगे अंडर द मिशन इवॉल्व दोस्तों। पहले कॉन्सेप्ट समझिए, ठीक है। यहाँ सिडबी की बात हो रही है, इलेक्ट्रिक व्हीकल फॉर एमएसएमई की बात हो रही है और फाइनेंस लोन की बात हो रही है, ठीक दोस्तों। अब ध्यान से देखना, जो हमारे हिंदी वाले भाई बहन हैं वो ध्यान से देखें, देखिए गाइस क्या लिखा हुआ है।
लिखा है बेटा स्कीम, नाम क्या है इसका, नाम इसका इवॉल्व, ठीक। इसका फुल फॉर्म है electric vehicle operation and lending for vibrant ecosystem. आप चाहें तो इसका फुल फॉर्म स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हर जगह पे इवॉल्व ही लिखा हुआ है। तो मिशन इवॉल्व दोस्तों, ठीक, मिशन इवॉल्व लॉन्च बाय, दो इसमें सिडबी अकेले नहीं है, इसमें सिडबी अकेले नहीं है, यही सोचना है हमको। देखो launch by the small industries development bank of India, इनका साथ देंगे नीति आयोग, वर्ल्ड बैंक बेटा इसमें है, और Korea world bank partnership facility, एक कोरिया बेटा, Korea world bank partnership facility and Korean economic development cooperation fund. ये इतने इतना चीज है बेटा। मतलब फिर से वो, इसमें सिडबी है, नीति आयोग है, इसमें वर्ल्ड बैंक है, इसमें Korea world bank, Korea world bank partnership facility है, और एक Korean economic development cooperation fund, Korean economic development cooperation development cooperation fund, Korean economic development cooperation fund, Korean economic development corporation fund दोस्तों, कोऑपरेशन फंड है ये है बेटा। तो फिर से एक बार देख लो इवॉल्व में कौन कौन शामिल है। एक तो सिडबी है, ये वर्ल्ड बैंक है, नीति आयोग है, Korea world bank partnership facility है बेटा, और Korean economic development cooperation fund. इतने लोगों ने मिलकर इसे लॉन्च किया इवॉल्व बेटा, इतने लोग इसमें मिले हुए हैं, दैट्स वाई ये काफी बड़ा बड़ी न्यूज होने वाली है हमारे एग्जाम के लिए दोस्तों। हाँ एक बार ध्यान से देखो, ठीक है। देखो ऑब्जेक्टिव क्या है, to provide affordable commercial loan for the electric vehicle to MSME. Simple सा है कि एमएसएमई को भारत में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे लोन मिल जाए, ये ऑब्जेक्टिव है दोस्तों। हाँ तो ध्यान से देखिए दोस्तों क्या हमने पढ़ा है गाइस, ये अच्छी इंफॉर्मेशन एग्जाम के लिए, तो थोड़ा टाइम देना पड़ेगा बेटा इसमें। हाँ यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं, यहां पर हम बात कर रहे हैं मिशन इवॉल्व की दोस्तों। हाँ इवॉल्व लॉन्च बाय सिडबी, तो सिडबी तो इसमें है, लेकिन इसमें आपका नीति आयोग भी है, ठीक, इसमें आपका वर्ल्ड बैंक भी है दोस्तों, तो ये तो आप याद कर ही लोगे। इसके बाद क्या है, इसके बाद इसमें Korean world bank partnership facility है दोस्तों, और पांचवा क्या था, कोरियन इकोनॉमिक कोरियन इकोनॉमिक पार्ट नहीं, Korean economic development development cooperation fund. एक बार देख लेते हैं, Korean economic development cooperation fund, Korean economic, हाँ सही, डेवलपमेंट कोऑपरेशन फंड, इतना कुछ इसमें शामिल है दोस्तों। और ये क्यों लाया गया बेटा, ताकि एमएसएमई को इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर लोन मिलता रहेगा, ठीक है। इज दैट क्लियर? एक बार प्लस वन कर देना कि हाँ सर क्लियर इन्फॉर्मेशन, ये अच्छी इन्फॉर्मेशन है बेटा एग्जाम के लिए, ध्यान देना।
ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे बेटा हमारी इंफॉर्मेशन कंप्लीट होती है। ऐसी इंफॉर्मेशन एग्जाम के लिए जरूरी होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ेंगे। सिडबी, सिडबी का इस्टेब्लिशमेंट ईयर 1990, सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ में है और सिडबी के चेयरमैन है mister, mister S, S Raman, S Raman है चेयरमैन, ठीक, एस शॉर्ट में और रमन, याद रखना बेटा। तो यहां पर हम सिडबी की बात आपसे दोस्तों कर रहे थे, आगे बढ़ते हैं गाइस, ठीक। चलिए दोस्तों, फेडरल बैंक, हमेशा बच्चे फेडरल बैंक और फेडरल रिजर्व बैंक में कंफ्यूज हो जाते हैं। फेडरल बैंक हमारे देश का प्राइवेट बैंक है, फेडरल रिजर्व बैंक ये अमेरिका का सेंट्रल बैंक है, लाइक आरबीआई, ठीक है। तो फेडरल बैंक हमारे देश का प्राइवेट बैंक है, ठीक है, नाम इसका अंग्रेजी है बट दिल हिंदुस्तानी है बेटा, हाँ। तो Federal Bank launches I am Adyar, ठीक, एंड अडियार इज मी दोस्तों, कैंपेन इन चेन्नई, ठीक है। तो फेडरल बैंक ने, हालांकि फेडरल बैंक का हेडक्वार्टर कोच्चि में है, केरला में है, ठीक। तो फेडरल बैंक ने लॉन्च किया है एक campaign I am Adyar and Adyar is me, ठीक, कैंपेन इन चेन्नई दोस्तों, ठीक है। देखिए है क्या ये, तो बेटा चेन्नई में अद्यार एक जगह है, अद्यार इनकी एक ब्रांच का नाम है, अद्यार ब्रांच, ठीक। तो फेडरल बैंक ने बेटा अद्यार ब्रांच को एक म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया है, ये उसी के लिए इंफॉर्मेशन है। तो क्या लिखा है, I am Adyar, Adyar is me दोस्तों, ठीक। देखिए गाइस क्या इंफॉर्मेशन है। तो Federal Bank Limited has undertaken the I am Adyar and Adyar is me campaign in Chennai Tamil Nadu and transform an entire bank branch into living a museum of local stories दोस्तों, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है बेटा कि फेडरल बैंक ने चेन्नई में एक जगह है अद्यार, तो उस ब्रांच को म्यूजियम ब्रांच में कन्वर्ट कर दिया है, म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, अद्यार ब्रांच को, ठीक है दोस्तों, ध्यान देना। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए क्या इंफॉर्मेशन है। The campaign is campaign has handy handpicked forty, forty compelling stories of individuals which are showcased in an exclusive exhibition at the Adyar branch of Federal Bank दोस्तों, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है कि जो म्यूजियम में कन्वर्ट हुआ अद्यार ब्रांच, इसमें 40 लोगों की, चालीस, फोर्टी, फोर्टी लोग की स्टोरी यहां पे शो गई है। ऐसे 40 लोग जिन्होंने फेडरल बैंक से लोन लिया और फिर अपनी, अपने लाइफ को पूरा चेंज कर दिया, तो उनकी स्टोरी यहां पर आपको एग्जिबिट मतलब दिखाई जाएगी मतलब। तो ये है पूरा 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 मतलब थीम ये है दोस्तों। तो ध्यान से आप लोग समझ लो, फेडरल बैंक ने चेन्नई में अद्यार में अपनी जो ब्रांच थी उसको म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया और एक कैंपेन चलाया, अद, आ, क्या था, I am Adyar, Adyar is me, ठीक है। इसमें 40 लोगों की कहानी आपको शो की जाएंगी बेसिकली म्यूजियम में, 40 लोग की, ठीक है। तो ये पॉइंट हमारे पास है जो हमने आपको दिखाया दोस्तों, ठीक, अबाउट फेडरल बैंक। तो फेडरल बैंक का हेडक्वार्टर कोच्चि केरला में है दोस्तों, एंड टैगलाइन है your perfect banking partner, your perfect banking partner. तो ये इंफॉर्मेशन आप लोग क्लियर हुई दोस्तों? एक बार प्लस वन कर देना कि हाँ सर क्लियर।
I am Adyar and Adyar is me. हाँ ठीक है, चलिए तो म्यूजियम के बारे में बात की बेटा आप लोगों ने, चेन्नई अद्यार याद रखना। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, ठीक। Recently launch scheme features by bank और कंपनी गाइस, जैसे for example Sarthi, Sarthi launch by Axis Bank, for example Turbo UPI launch by Razorpay, for example credit on UPI launch by the Kiwi application, Ace fixed deposit scheme launch by the RBL bank, Reserve launch by the Kotak Mahindra, Kotak Mahindra bank, and दोस्तों Wealth, W E double L T H, Wealth launch by the Yes Securities. ऐसे पढ़िएगा, जितना मैं बोलूँ आपसे उतना पढ़िएगा। हाँ दोस्तों देख लीजिए, Sarthi, Axis Bank, Turbo UPI, Razorpay, credit on UPI, Kiwi, Ace fixed deposit, RBL bank, Reserve, Kotak private और वेल्थ यस सिक्योरिटीज। ठीक है, तो ये सब याद रखना। हम दोस्तों आगे बढ़ रहे हैं। चलिए अब गाइस banking फाइनेंस की आज की लास्ट इंफॉर्मेशन दोस्तों, यहां पर हम बात करेंगे जी पे की दोस्तों, मतलब गूगल पे की बात करेंगे। ठीक है, तो Google Pay launches Aadhaar based authentication for the UPI activation, for the UPI activation. क्या लिखा है? Aadhaar based authentication for UPI activation, यानी आपके आधार नंबर की बात हो रही है टू एक्टिवेट, एक्टिवेट यूपीआई दोस्तों। इसका मतलब क्या है मैं समझाता हूं, देखो, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन अच्छी है बेटा, एग्जाम में क्वेश्चन ये बन सकता है। तो गूगल पे ने लॉन्च किया है, ध्यान देना, क्या? Aadhaar based activation for UPI, Aadhaar based authentication for UPI activation दोस्तों। हिंदी बोले तो गूगल पे ने यूपीआई एक्टिवेशन के लिए आधार आधारित ऑथेंटिकेशन लॉन्च किया है। इसका मतलब क्या है दोस्तों, देखो तो पहले तो आपको ध्यान देना है, हम बात कर रहे हैं गूगल की, ठीक है, इस, इसने लॉन्च किया है आधार बेस्ड ऑथेंटिकेशन, ठीक, for UPI transactions that will allow users to set you set up their UPI PIN without a debit card. अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, चलो इसको बेटा हमें समझना पड़ेगा। देखो दोस्तों, जब आप लोग यूपीआई यूज करते हैं, जी पे, फोन पे, कुछ भी बेटा, तो जब आप लोग पहली बार, मतलब पहली फर्स्ट टाइम अपना अकाउंट अटैच करते हैं दोस्तों, तो आपको अपना अकाउंट नंबर और डेबिट कार्ड डालना पड़ता है। तो बेटा अब क्या है, अगर आप पहली बार जी पे यूज करने आएंगे तो अब आपको आधार नंबर डालना पड़ेगा। आधार नंबर, आपको अपना डेबिट कार्ड नंबर डालना नहीं पड़ेगा, आधार नंबर, आप केवल आधार नंबर डालिए और पिन बना लीजिए, काम आपका हो जाएगा दोस्तों। बहुत सिंपल सी बात है, जो लोग यूज करते हैं उन्हें पता होगा क्या, क्या मैं बोल रहा हूं। तो अब आपको डेबिट कार्ड डाल, नंबर डालने की जरूरत नहीं है यहाँ पे, आपको अपना भाई डेबिट कार्ड नंबर आपको याद ना हो शायद, लेकिन आधार नंबर याद हो तो अपने आधार नंबर से भी आप यूपीआई को एक्टिवेट कर सकते हैं, ये बोल रहा है बेटा यहाँ पे बस। तो गूगल पे ने क्या लॉन्च किया बेटा, तो इसने लॉन्च किया है क्या, आधार बेस्ड ऑथेंटिकेशन।
for the UPI activation या ट्रांजैक्शन। यानी बेटा आपको अपना डेबिट कार्ड नंबर नहीं डालना है, बस आधार नंबर डालेंगे, आपका यूपीआई एक्टिवेट हो जाएगा विद पिन। पिन आपको जनरेट करना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। तो ये इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, इसकी आगे कुछ है, देखिए क्या लिखा है, support for UPI using Aadhaar will work via the national payment. अच्छा गाइस, इसका मतलब, इसका मतलब इसके लिए जीपे जो है उसने एनपीसीआई से एग्रीमेंट किया है, जीपे ने एनपीसीआई से एग्रीमेंट किया है, बस ये लिखा हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो बस आप ध्यान दें कि भाई वो कौन सा, कौन सी कंपनी है जिसने आधार बेस्ड ऑथेंटिकेशन शुरू किया है for, for the UPI activation. तो हमारा आंसर हो जाएगा जीपे। इसका मतलब बेटा कि जब आप लोग पहली बार जीपे यूज करते हैं तो जब आप अकाउंट अटैच करते हैं तो आपको डेबिट कार्ड नंबर डालना पड़ता है, वो नहीं डालेंगे आप, बस आधार नंबर से आपका काम हो जाएगा दोस्तों। तो ये इन्फॉर्मेशन बस हमारे पास है जो आपको हम दे रहे हैं दोस्तों। हाँ, इतना ही पढ़ना है बेटा बस हमें। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहां तक की इंफॉर्मेशन दोस्तों कंप्लीट, मजा आ रहा है, इंफॉर्मेशन याद हो रही है, इंफॉर्मेशन क्लास में याद हो जाए तो बड़ी बड़ा अच्छा लगता है, वरना फिर टाइम दो अलग से, फिर उसको पढ़ो तो थोड़ा प्रेशर पड़ जाता है ना। तो इंफॉर्मेशन क्लास में याद रहना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है। इस हमने क्या क्या पढ़ा, हमने एक इन्फॉर्मेशन पढ़ी कॉस्ट ऑफ लिविंग की, है ना इस। तो कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स में मैंने मर्सर की बात की, टोटल टू टू सेवन शहर बेटा, जहां मुंबई इंडिया में टॉप पे है, ग्लोबल पे वन फोर्टी सेवन नंबर पे, ठीक, top by the Hong Kong, then Singapore, then Zurich, then Geneva, then Basel. Pakistan to Islamabad two two seven पे। वहीं इंडियन सिटीज की बात करें तो मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, बेंगलुरु, हैदराबाद, ये टॉप फाइव शहर थे जो हमने पढ़ा बेटा। उसके बाद हमने बात की आपसे ट्रांस यूनियन सिबिल की, तो who has been appointed non executive chairman of the TransUnion CIBIL, ये हमारा क्वेश्चन था बेटा। उसके बाद हम कहां पर आ गए, banking फाइनेंस में, जहां पर हमने बात की ओईसीडी की बात की हमने आपसे पहले, फिर हमने आपसे सीडीबी की बात की, फिर हमने आपसे बात की फेडरल बैंक की बात की, और लास्ट पॉइंट हम जीपे की बात कर रहे थे गाइस, है ना। देखिए अब दोस्तों बात करेंगे National news की, और न्यूज़ नंबर वन दोस्तों। तो National news में न्यूज़ नंबर वन गाइस, देखिए यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं बेटा हम लोग। हम लोग बात कर रहे हैं कि केंद्र सरकार ने पोलावरम परियोजना, पोलावरम परियोजना बेटा ये क्या है दोस्तों, दिखाता हूं मैं एक बार, देख लो पहले ये क्या है दोस्तों। ये गाइस पोलावरम परियोजना आंध्र प्रदेश में गोदावरी नदी पर एक निर्माणाधीन बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना है बेटा। इसका मतलब बेटा, इसका मतलब गोदावरी नदी पर एक डैम बनाया जा रहा है, ठीक। ये डैम पहले भी था लेकिन फिर टूट गया था, तो गोदावरी नदी पर एक डैम बनाया जा रहा है बेटा, और इस डैम से आंध्र प्रदेश में सिंचाई काम होगा बेटा। इसका नाम क्या है, पोलावरम प्रोजेक्ट, ठीक है। पहले ये देख लो, तो Polavaram project is an under construction multipurpose irrigation project on the Godavari river in Andhra Pradesh guys, ठीक है दोस्तों।
बच्चे हमेशा पूछते हैं मुझसे कि सर क्या स्टैटिक जीए में क्या रिवर डैम पे क्वेश्चन बन सकता है? जी हाँ, देखो ना, ये करंट का पॉइंट आ गया, तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि पोलावरम डैम ये किस स्टेट में है बेटा और किस नदी पे बन रहा है। स्टेट आंध्र प्रदेश, नदी आपकी गोदावरी गाइस, ठीक है दोस्तों। देखो तो अब क्या पूरा इंफॉर्मेशन देखो यहाँ पे, तो केंद्र सरकार ने पोलावरम परियोजना के लिए बारह, बारह हजार नौ सौ ग्यारह, twelve thousand nine hundred eleven crore रुपए मंजूर किए हैं दोस्तों। तो centre approve rupees twelve thousand nine hundred eleven crore for the Polavaram project. तो केंद्र सरकार ने पोलावरम प्रोजेक्ट के लिए 12,911 करोड़ रुपए दिए हैं दोस्तों। यानी केंद्र सरकार स्टेट गवर्नमेंट की हेल्प कर रहा है और 12,911 करोड़ बड़ा अमाउंट है ना देखो दोस्तों। तो क्या हमारे पास पूरी इंफॉर्मेशन है देखो, तो central government has agreed to sanction 12911 crore to Andhra Pradesh for completing the first phase of the Polavaram project guys. और ये जो पैसा है 12,911, ये पहले फेज के लिए दिया गया है दोस्तों, ठीक है गाइस। आगे बढ़ते हैं, अब देखो क्या बोला गया, The sanction amount of rupees 12,911 crore also include rupees 2,000 crore for the construction of the diaph, diaph, diaphragm, diaphragm, diaphragm wall which was washed away due to flood दोस्तों। अच्छा गाइस, मैंने आपसे बोला था ना कि ये डैम पहले से ही था, ये डैम टूट गया था। वही बोला रहा है कि इस 12,911 करोड़ में 2,000 करोड़ बेटा ये क्या है, ये डैम की जो दीवार नहीं होती उसे क्या बोलते हैं, डायफ्राम बोलते हैं, तो उसको बनाने के लिए दिया गया है जो फ्लड की वजह से बह गया था, ठीक है। हालांकि ये इंफॉर्मेशन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है फिर भी, तो 12,911 में 2,000 करोड़ रुपए दिए गए हैं दीवार बनाने के लिए दोस्तों, ठीक है। फिर आपको हमने इंफॉर्मेशन क्या दी बेटा कि Polavaram project is an under construction multipurpose irrigation project on the Godavari river in the Andhra Pradesh guys, ठीक है। तो यहां पे हमारी ये इंफॉर्मेशन कंप्लीट हो जाएगी दोस्तों, ठीक है। तो ध्यान से देख लो हमने क्या पढ़ा इस इंफॉर्मेशन में। यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं, पोलावरम परियोजना। केंद्र सरकार ने 12,911 करोड़ रुपए अलॉट किए हैं फॉर द पोलावरम प्रोजेक्ट बेटा। ये है क्या दोस्तों, तो पोलावरम प्रोजेक्ट बेटा एक मल्टी इरिगेशन इसकी वो है प्रोजेक्ट है बेटा जो आंध्र प्रदेश में बन रहा है ऑन द गोदावरी रिवर दोस्तों। और इस 12,911 में 2,000 करोड़ रुपए दिए गए बेटा दीवार बनाने के लिए, ठीक है। तो ये इंफॉर्मेशन काफी मेरे ख्याल से, एक बार प्लस वन कर देना फटाफट सब लोग गाइस। आगे बढ़ते हैं। हाँ देखिए अब यहां पर आंध्र प्रदेश के स्टैटिक जे की बात करते हैं, ठीक है। Capital Amaravati, chief minister Y S Jaganmohan Reddy ji, governor S Abdul Nazeer, ये नए बने हैं बेटा, ये न्यू, ये नए हैं।
ठीक है, एस अब्दुल नजीर दोस्तों। आंध्र प्रदेश में कौन कौन से National पार्क हैं? Papikonda national park, Rajiv Gandhi national park and Shri Venkateswara national park दोस्तों। ये तीन National पार्क कहां पे हैं? आंध्र प्रदेश में है गाइस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे बेटा, आगे बढ़ेंगे। अब बात हम करेंगे न्यूज़ नंबर टू की दोस्तों। और न्यूज़ नंबर टू बेटा आपको पता है कि हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बोल दिया है कि 2070 तक भारत कार्बन फ्री हो जाएगा, यानी हम कार्बन का एमिशन नहीं करेंगे दोस्तों। अब सोचने वाली बात यह है कि भारत में कार्बन कहाँ से निकलता है मैक्सिमम? एक तो जो हम गाड़ियाँ चलाते हैं उससे निकलता है दोस्तों, और एक निकलता है हमारे पावर प्लांट से। आज भी हमारे देश में बेटा कई सारे ऐसे बिजली घर हैं जो कोयले से चलते हैं और काफ़ी ज़्यादा पोल्यूशन क्रिएट करते हैं बेटा। तो हमें जो एनर्जी वाला सोर्स है ये हमें ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा ऐसे उसमें जो नए टेक्नोलॉजी हो बेटा। मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाह रही है कि पावर सेक्टर में हमें नई टेक्नोलॉजी मिले दोस्तों। उसके लिए क्या हो तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने और M R M N R E मतलब ministry of power and ministry of new and renewable energy, ठीक, मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने and ministry of new and renewable energy ने ज्वाइंटली लॉन्च किया है mission on advance and high impact research. देखो दोस्तों ये नाम आपको याद रखना पड़ेगा, क्या लिखा हुआ है? Mission on advanced and high impact research, mission on advance and high impact research, mission on advanced and high impact research launched by the Ministry of Power and Ministry of the New and Renewable Energy. एक बार देखते हैं बेटा क्या इंफॉर्मेशन, देखिए इंफॉर्मेशन क्या है। तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने बेटा, ठीक, and ministry of new and renewable energy ने, ठीक है, जॉइंटली मतलब मिलकर लॉन्च किया है अ National मिशन दोस्तों। नाम क्या है? Mission on advance and high impact research, MAHIR, MAHIR दोस्तों, ये शॉर्ट में माहिर है। तो mission on advance high impact research, MAHIR दोस्तों। तो माहिर आपको ध्यान देना, ये अच्छी इंफॉर्मेशन है। तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने and ministry of new and renewable energy ने मिलकर एक National मिशन लॉन्च किया बेटा, नाम क्या है? माहिर। माहिर का फुल फॉर्म, फुल फॉर्म क्या है? Mission, mission on advance, mission on advance high impact research. देखो यहां पे लिखा है, हाँ, माहिर लॉन्च किया बेटा, ठीक है दोस्तों। देखो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? To facilitate indigenous research development and demonstration of the latest and the, वही है मतलब क्या, मतलब पावर सेक्टर में हमारे देश में नया इनोवेशन हो, नई टेक्नोलॉजी आए, उस पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो, ये सब ऑब्जेक्टिव है। तो मतलब सिंपल सा मतलब ये है कि पावर सेक्टर में न्यू टेक्नोलॉजी को लेके आना दोस्तों, MAHIR, mission on advance and high impact research. ठीक है गाइस, क्लियर? एक बार मुझे प्लस वन करो बताओ, क्लियर है कि नहीं?
बताइए सब लोग। हाँ ठीक है, तो यहाँ बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि प्लस वन, हाँ सर क्लियर है। हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब हम आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे आपसे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की गाइस। देखिए यहाँ पे, अच्छा अब देखो, the mission has been planned for an initial period of 5 year दोस्तों, यानी इसका टाइम पीरियड 5 साल है, मतलब 2023-24 से 27-28 ये, and will follow the technology life, ठीक है। तो गाइस ये इंफॉर्मेशन एक बार देख लेते हैं हम लोग, क्या देखो क्या इंफॉर्मेशन देखो, तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने और ministry of new and renewable energy ने, इन लोगों ने बेटा मिलकर लॉन्च किया है क्या, Mahir, M A H I R दोस्तों। माहिर का मतलब क्या हुआ, तो mission on advance and high impact research, ठीक है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है बेटा, ताकि नया इनोवेशन हमारे देश में पावर सेक्टर में हो, और इसके लिए 5 साल का टाइम रखा गया बेटा। 5 साल का मतलब 2023-24 से 2027-28 तक इसका टाइम है दोस्तों, देख लेना और याद कर लेना गाइस, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं गाइस, आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन दोस्तों। जब भी आपके सिलेबस में कोई साइक्लोन या कोई तूफान आए बेटा, एग्जाम में पूछा जाता है। और यहाँ पर हम बात क्या कर रहे हैं बेटा, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं साइक्लोन बिपरजॉय। इसका नाम क्या है, बिप्रजॉय, विप्रजॉय, हाँ, cyclone Biparjoy to intensify in next 24 hour दोस्तों। दो, जिस तरह लिखा हुआ है उस तरह आपको ध्यान नहीं देना। आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनता है दोस्तों, देखो ये जो साइक्लोन है ये भारत में कहां पर टकराएगा, मतलब किस स्टेट में या यूटी में इसने तबाही मचाई और इसका नाम किसने रखा था बेटा। दोस्तों ध्यान दो, मैंने आपसे बोला था कि अगर ये भारत हमारा है, फॉर एग्जांपल गुजरात से हम शुरू करते हैं, ये देखो था, तो भारत में जो साइक्लोन आते हैं वो यहाँ आते हैं, इधर साइड, मतलब बे ऑफ बंगाल में आते हैं। अरेबियन सी में बड़े कम आते हैं बेटा, है ना। ये जो साइक्लोन है बेटा ये अरेबियन सी में आ रहा है इस बार, ठीक है। तो इस साइड में साइक्लोन बड़े कम आते हैं, लेकिन इस बार यही आ रहे हैं। नाम क्या है, विप्रजॉय। तो cyclone Biparjoy to intensify in next 24 hour दोस्तों। तो बेसिकली ये जो चक्रवात बिपरजॉय है ये गुजरात में हिट करेगा बेटा, ठीक है दोस्तों। देखो क्या इंफॉर्मेशन है, the India Meteorological Department has recently issue an advisory for all the port of Gujarat दोस्तों, ठीक है दो। तो सिंपल सा मतलब ये है, जो हमारा साइक्लोन बिपरजॉय है ये गुजरात को हिट करेगा, याद रखना पहले तो, ठीक है तो ये बस याद रखना, और तुम्हें कुछ पढ़ना नहीं इसमें। दो, तो about the cyclone Biparjoy, the cyclone was name Biparjoy by the Bangladesh guys. हाँ, ये दूसरा क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन क्या था हमारा कि साइक्लोन कहाँ पे हिट किया, और दूसरा क्वेश्चन इसका नाम किसने दिया था। तो विप्रजॉय जो नाम है बेटा वो दिया था बांग्लादेश ने। एग्जैक्टली में बंगाली भाषा में विप्रजॉय का मतलब होता है डिजास्टर, कहीं लिखा, हाँ लिखा भी है डिजास्टर इन बंगाली गाइस। हाँ, तो ये याद रखिएगा। तो ये कहाँ पे हिट करने वाला है, पहला इंफॉर्मेशन। और दोस्तों इसका नाम किसने रखा, तो बांग्लादेश ने रखा है। ये इंफॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी है गाइस।
ठीक है, आगे बढ़े दोस्तों, एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से, हाँ ध्यान देना। चलिए गाइस आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे आपसे list of the upcoming cyclone in India. मतलब गाइस इंडिया का मतलब इंडिया उसके आसपास के देश जहां पे रिसेंटली में कोई ना कोई साइक्लोन आया था दोस्तों। तेज इंडिया, हमून ईरान, ये अभी याद नहीं करना, जब तुम एग्जाम देने जाना तो उसी बार देख लेना इसे, अभी तुम्हें याद नहीं करना है, एग्जाम के पहले एक बार देख लेना जरूर से, ठीक, जरूर देख लेना। ये लिस्ट हम आपको दे रहे हैं पूरी कि कहां कहां पे कौन सा तूफान आया था बेटा। ये अभी मत पढ़ना, एग्जाम के पास पढ़ना, केवल एक बार देख लेना कौन सा नाम लिखा है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे Sports की। और Sports में हम लोग बात करने वाले हैं आपसे बेटा क्या, हम बात करने वाले हैं international table, table tennis federation world cup championship की। Table tennis world cup championship की हम बात करने वाले बेटा, जो इस बार कहां पर हुआ, साउथ अफ्रीका में हुआ दोस्तों। और इस इवेंट में चाइना ने अपना तूफान मचा दिया। देखिए दोस्तों क्या लिखा है, 2023 का ITTF world table tennis championship दोस्तों, ठीक, और चाइना के फैन झेडोंग, ठीक, इन्होंने पुरुष एकल खिताब जीत लिया बेटा। ये बड़ी इंफॉर्मेशन है क्योंकि ये वर्ल्ड चैंपियनशिप की बात हो रही है। तो चाइना के फैन फैन झेडोंग बेटा, ये नंबर एक के टेबल टेनिस प्लेयर हैं पूरे वर्ल्ड के, नाम क्या है, फैन झेडोंग। इन्होंने पुरुष एकल खिताब जीता दोस्तों। तो ध्यान से पढ़ना जो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं, कैसे आपको पढ़ना है गाइस, वो ध्यान से बस ध्यान दो बेटा। क्या हम लोग क्या बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं वर्ल्ड टेबल टेनिस चैंपियनशिप बेटा, ठीक। ये कहां पर हुई, ये हुआ डरबन साउथ अफ्रीका में। ध्यान से, जैसे मैं आपको पढ़ाऊं ऐसे पढ़ेगा। तो वर्ल्ड टेबल टेनिस चैंपियनशिप कहां पर हुआ, हुआ बेटा ये साउथ अफ्रीका में, डरबन में, ठीक है दोस्तों। इस बार कौन सा एडिशन था ये दोस्तों, इस बार ये कौन सा एडिशन था गाइस, दो, तो इस बार ये फिफ्टी सेवेंथ एडिशन था। जैसे मैं पढ़ाऊं वैसे पढ़ेगा बेटा, हाँ देखिए फिर से एक बार, तो वर्ल्ड टेबल टेनिस चैंपियनशिप की हम बात कर रहे हैं, कहां पर हुआ, डरबन साउथ अफ्रीका, और इस बार ये फिफ्टी सेवेंथ एडिशन था, ठीक। चलिए अब दोस्तों क्या पढ़ना है आपको, हमने क्या बताया कि फैन जेडोंग ये वर्ल्ड के नंबर वन टेनिस प्लेयर हैं, इन्होंने मेन सिंगल जीता बेटा, और ये इनका दूसरा टाइटल था। तो दूसरी बार फैन जेडोंग ने जीता चैंपियनशिप। अब दो सिंपल से हम आते हैं अपने टॉपिक पर, देखो आप ऐसे याद कर लो ये, ये तो list of the winner of 2023 championship, आप इसको भूल जाओ, इसको छोड़ दो, ठीक है देखो तो men single won by the Fan Zhendong China, and women single won by the Sun Yingsha, Yingsha China, Sun Yingsha China, मतलब दोनों के दोनों चाइना के ही विनर हैं बेटा, फैन जेडोंग और सुन यिंगशा, इन लोगों ने जीता है 2023 का table tennis championship world cup दोस्तों।
ठीक है गाइस, फिर से एक बार देख लो कैसे पढ़ना है। तो 2023 का ITTF world cup championship ये कहाँ पर हुआ? Durban, South Africa. इस बार ये फिफ्टी सेवेंथ एडिशन था और पुरुष एकल जीते हैं चाइना के फैन जेडोंग और ये इनका दूसरा टाइटल है। And women single won by the Sun Yingsha. Sun Yingsha China से बिलोंग करती हैं, तो ये याद कर लेना बेटा, यहां से काम आपका हो जाएगा। Is that clear? आगे बढ़े हम लोग, देखिए दोस्तों, हाँ फैन सुन, फैन सुन, फैन जेंडो, फैन जेडोंग और सुन यिंगशा, ऐसे याद कर लीजिए आराम से। फैन सुन, ये कैसे नाम है? ये ऐसे ही नाम बेटा, पढ़ना पड़ता है, बड़ा सिंपल से नाम है ये तो, वरना और भी अजीब से नाम आते हैं इसमें। हाँ चलिए गाइस, तो एक पॉइंट हमारा ये हो गया दोस्तों, आगे बढ़ेंगे। अब बात करेंगे अवार्ड एंड ऑनर की दोस्तों, और अवार्ड एंड ऑनर में गाइस हम लोग बात करेंगे यहाँ पे नीदरलैंड की। नीदरलैंड बेटा, यहाँ पर हम एक साइंस अवार्ड की बात करेंगे। नीदरलैंड का सबसे बड़ा साइंस अवार्ड दोस्तों, ये किसको मिला गाइस? देखिए ध्यान से यहाँ पे गाइस, ध्यान से हम लोग क्या बात कर रहे हैं, भारतीय मूल की वैज्ञानिक है बेटा, नाम है जॉयिता गुप्ता, जॉयिता गुप्ता, जॉयिता गुप्ता, ठीक। इनको एन डब्ल्यू ओ स्पिनोज पुरस्कार मिला है दोस्तों, ध्यान देना, ठीक। एन डब्ल्यू ओ स्पिनोज पुरस्कार, स्पिनोज, स्पिनोज, स्पिनो, स्पिनोजा, स्पिनोजा, सॉरी, स्पिनोजा पुरस्कार इन्हें मिला है। भारतीय मूल की है बेटा, नाम इनका जॉयिता गुप्ता है, जॉयिता गुप्ता। तो इनको मिला है एन डब्ल्यू ओ स्पिनोजा पुरस्कार 2023। अब ध्यान से मेरी बात सुनना, थोड़े से नाम टफ हैं, आप भूल मत जाना, ठीक है गाइस। देखो कैसे पढ़ना है आपको, देखिए यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे क्या बोला गया बेटा, देखो नीदरलैंड की बात हो रही है गाइस, देखो तो highest scientific award in the Netherland, ठीक है गाइस। तो नीदरलैंड का सबसे बड़ा साइंटिफिक अवार्ड ये किसे मिला बेटा? ये मिला भारतीय मूल की है दोस्तों, नाम है इनका जोयिता गुप्ता, साइंटिस्ट है। तो इनको 2023 का एन डब्ल्यू ओ स्पिनोजा प्राइज मिला है, जो कि नीदरलैंड का सबसे बड़ा साइंस अवार्ड है। जैसे मैंने बोला वैसे पढ़ना, ऊपर छोड़ देना वरना भूल जाओगे। जॉयिता गुप्ता, इन्हें नीदरलैंड का सबसे बड़ा साइंटिफिक अवार्ड मिला है, जिसका नाम है बेटा क्या, एन डब्ल्यू ओ स्पिनोजा अवार्ड, ठीक है गाइस, ऐसे पढ़ लो। आगे बढ़ते हैं, देखिए तो लिखा है she is the twelfth researcher from the university of the Amsterdam to receive the Spinoza prize, ठीक है। ये बारहवीं रिसर्चर हैं from the university of the Amsterdam to receive the Spinoza prize, ठीक है। तो मतलब गाइस कहने का मतलब जॉयिता गुप्ता जो है ये एक रिसर्चर है, कहाँ पे, यूनिवर्सिटी ऑफ द एम्स्टर्डम में, और ये बारहवीं रिसर्चर हैं जिन्हें ये अवार्ड मिला है, ठीक है। एक पॉइंट हमारा ये हो गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर हम बात करेंगे एन डब्ल्यू ओ स्पिनोजा प्राइज की दोस्तों। तो अगर हम बात करते हैं गाइस तो उसका प्राइस मनी है 1.5 मिलियन यूरो, 1.5 मिलियन यूरो प्राइस मनी इसकी होती है, और कुछ नहीं पढ़ना आपको दोस्तों, ठीक है। तो यहां पर बेटा हम क्या बात कर रहे थे, हम बात कर रहे थे भारतीय मूल की, नाम क्या बेटा, जॉयिता गुप्ता, इन्हें एन डब्ल्यू ओ स्पिनोजा प्राइज मिला है, जो कि नीदरलैंड का सबसे बड़ा साइंटिफिक अवार्ड होता है दोस्तों। तो ये अपने आप में बड़ी इंफॉर्मेशन है बेटा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे डिफेंस की।
अब गाइस बात करेंगे हम डिफेंस की। तो डिफेंस में हमारे पास आज की पहली इंफॉर्मेशन दोस्तों, देखिए गाइस यहां पर हम क्या बात करेंगे गाइस, पहली बार दोस्तों, पहली बार इंडिया, फ्रांस और यूएई बेटा ये लोग मिलकर एक समुद्री अभ्यास कर रहे हैं बेटा, ठीक। First edition of India, France and UAE maritime partnership exercise begin दोस्तों। तो पहली बार यूएई, फ्रांस और इंडिया मिलकर एक मैरीटाइम एक्सरसाइज कर रहे हैं बेटा, ये पहला एडिशन होने वाला है, ध्यान से दोस्तों। हाँ दोस्तों हम लोग क्या बात कर रहे हैं, India, France and UAE maritime partnership exercise, ये नाम ही है इसका, India France UAE maritime partnership exercise, India France UAE maritime partnership exercise, ये पहला एडिशन है बेटा। और ये कहां पर हुआ? ये हुआ गल्फ ऑफ ओमान में, यानी ओमान की खाड़ी में, गल्फ ऑफ ओमान दोस्तों। ये इंडिया, फ्रांस और यूएई के नेवी के बीच में हुआ दोस्तों। और इंडिया की तरफ से आईएनएस तरकश ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, आईएनएस तरकश ने, ठीक है। देखिए फिर से एक बार, तो India France UAE maritime partnership exercise first edition, ठीक है। और ये कहां पर हुआ? ये हुआ गल्फ ऑफ ओमान में दोस्तों, held between India, France and UAE navy, और भारत से आईएनएस तरकश ने इसमें किया पार्टिसिपेट। तो ये पॉइंट हमारे पास हो गया दोस्तों, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं, न्यूज़ नंबर टू की बात करेंगे डिफेंस में दोस्तों, जहां पर हम बात करने वाले हैं एयर डिफेंडर 2023। ये हर साल बेटा होता है, पिछला भी हुआ था। तो नाटो दोस्तों, नाटो एनएटीओ, नाटो का हेडक्वार्टर कहां पे है बेटा? नाटो का हेडक्वार्टर है ब्रसेल्स बेल्जियम में। NATO plan German lead air force exercise air defender तेईस गाइस दोस्तों, यानी हम एयर डिफेंडर की बात कर रहे हैं, नाम है इसका, और इस बार इसे लीड करेगा जर्मनी, ठीक है दोस्तों। तो एयर डिफेंडर 2023 की हम बात कर रहे हैं दो दोस्तों। तो क्या नाम है? एयर डिफेंडर 2023, ठीक दोस्तों। ये कहां पर है? ये हुआ रामस्टीन एयरबेस जर्मनी में होगा basically, Ramstein, Ramstein airbase Germany, held between 25 NATO and the partner country by, मतलब 25 देश इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और टोटल 220 मिलिट्री एयरक्राफ्ट ने पार्टिसिपेट किया इसमें, करेंगे मतलब इसमें एयर डिफेंडर 2023, ठीक। ये जर्मनी बेटा होगा, जर्मनी लीड करेगा, और कहां पे? रामस्टीन बेस जर्मनी। 25 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट इसमें करेंगे एंड 220 मिलिट्री एयरक्राफ्ट इसमें आएंगे बेटा। बेसिकली रशिया को थोड़ा डराने के लिए हुआ हो रहा है एयर डिफेंडर 2023, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नाटो, नाटो का हेडक्वार्टर बेटा ब्रुसेल्स में है, ठीक है, और इसके मेंबर कंट्री है 31, 31 कंट्री इसके मेंबर कंट्री हैं, ब्रुसेल्स एंड 31 कंट्रीज के मेंबर, याद रखना बेटा। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं आपसे रिसेंट एक्सरसाइज की दोस्तों। अगर हम बड़े बात करें जैसे अल मोहद अल हिंदी, ये दूसरा एडिशन था जो इंडिया और सऊदी अरबिया बीच में हुआ बेटा। कहां पर हुआ था? पोर्ट अल जुबैल सऊदी अरेबिया में। और फॉर एग्जाम्पल चौथा एडिशन समुद्र शक्ति, ये इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में बेटा हुआ और कहां पर? इंडोनेशिया में हुआ था, ठीक है। जो बड़ी इंफॉर्मेशन है वो हम बात कर रहे हैं।
और हाँ, छठवां एडिशन एकता बेटा, एकता ये इंडियन नेवी और मालदीव नेवी के बीच, सॉरी और मालदीव नेवी के बीच में हुआ था। एग्जैक्टली में इंडियन नेवी कमांडो मार्कोस और Maldives commando national defence force के बीच में हुआ था दोस्तों। कहां पर हुआ था? मालदीव में हुआ था गाइस। हाँ, ये सब मैंने आपको पढ़ाया हुआ बेटा। आगे बढ़ते हैं, Next point, books and author दोस्तों। तो बुक्स एंड ऑथर में बेटा यहां पर हम एक बात करने वाले हैं बड़े ही मजेदार। देखो दोस्तों, ऑथर शांतनु गुप्ता बेटा, शांतनु गुप्ता बेटा, ठीक है, ये अपना नया नॉवेल लेके आ रहे हैं बेटा, जिसका नाम है अजय टू योगी आदित्यनाथ। दोस्तों उत्तर प्रदेश चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी बेटा, ये बिलोंग करते हैं उत्तराखंड से। पहले इनका नाम क्या था? इनका नाम पहले अजय था। तो अजय से ये कैसे योगी बने उस सब के बारे में इस बुक में है दोस्तों। शांतनु गुप्ता जी ने इस बुक को रिलीज किया दोस्तों। हाँ, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं। तो बुक का नाम है अजय टू योगी आदित्यनाथ, ठीक, authored by the Shantanu Gupta ji. Ajay to Yogi Adityanath, authored by the Shantanu Gupta ji. Information बेटा हमारे पास, ठीक दोस्तों। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट यहाँ पे रिसेंट बुक एंड ऑथर बेटा आपके रिवीजन करने के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल अमृत काल की ओर एक बुक आई थी बेटा, author by the Shivanand Dwivedi and K K Upadhyay. The power of one thought master your mind, authored by the B K Shivani. NTR a political biography दोस्तों, authored by the Ramchandra Murthy, Ramchandra Murthy. Ring side doctor Vijay Darda. Gut amidst, अच्छा ये आपका ये अंशुमान कॉलेज का है, ठीक है, हमने पढ़ाया बेटा आपको, ठीक है, तो सारी बातें रिवाइज कर लेना दोस्तों। अच्छा, जो हम एमसीक्यूज की आपसे बात कर रहे हैं साथ में, तो अभी पीडब्ल्यू ने हमें मना कर दिया इसके लिए, मतलब आज क्लास है अरुण सर की शायद रात में, हाँ उस टाइम पर, तो ये बोले कि हम एक प्लान से लॉन्च करेंगे। अब मैंने पूछा कि भाई प्लान कब आएगा, एक दो दिन प्लान में लग जाएगा आपके, तो मैं रेडी हूँ अपनी तरफ से। पीडब्ल्यू ने भी रोका हुआ है कि हम एक अच्छे प्लान से इसे लॉन्च करेंगे, तो देखते हैं अब वो प्लान कब आता है हमारा, आ जाएगा, जल्दी आ जाएगा दोस्तों, ठीक। चलिए गाइस आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे ऑबिचरीज की। तो ऑबिचरीज मैं जल्दी करवाता नहीं हूँ, मैं वही करवाता हूँ जो एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने वाला है दोस्तों। क्योंकि बेटा यहाँ पर हम क्या बात करने वाले हैं, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं दूरदर्शन एंकर गीतांजलि अय्यर की, इनका निधन बेटा हो गया है। तो दूरदर्शन की एंकर हैं, नाम है गीतांजलि अय्यर, इनका बेटा डेथ हो गया है। ये बड़ी फेमस पर्सनालिटी हैं, ये दूरदर्शन की पहली अंग्रेजी बोलने वाली एंकर थी दोस्तों, ध्यान देना। आओ बात करते हैं तो गीतांजलि अय्यर दोस्तों, हाँ दो four time best anchor award winner DD anchor Gitanjali Iyer passed away दोस्तों। ये चार बार की सर्वश्रेष्ठ एंकर चुनी गई थी बेटा, नाम है गीतांजलि अय्यर, ये दूरदर्शन के लिए काम करती थी, इनका निधन बेटा हो गया दोस्तों, ठीक। आगे बढ़िए, She was India, India first, India first English women news presenter on the Doordarshan बेटा। तो ये दूरदर्शन पर भारत की पहली अंग्रेजी महिला समाचार प्रस्तुतकर्ता थी बेटा। ये फर्स्ट लेडी थी जो इंग्लिश बोलती थी, मतलब एंकर थी, मतलब ध्यान देना। तो she join the Doordarshan 1971 and won the best anchor award 4 time. तो दूरदर्शन को 1971 में ज्वाइन किया था और ये 4 बार बेस्ट एंकर चुनी गई बेटा। ठीक है, नाम बेटा क्या है इनका? नाम इनका है, एक बार देखिएगा, गीतांजलि अय्यर। ठीक, 1971 में इन्होंने दूरदर्शन ज्वाइन किया था। ये फर्स्ट लेडी एंकर थी जो इंग्लिश एंकर थी फॉर द दूरदर्शन। और गाइस, ये 4 बार जीती हैं बेस्ट एंकर का अवार्ड दोस्तों। ठीक, आगे देखिए extra information. In 1989 she received the Indira Gandhi Priyadarshini award for outstanding women. तो 1989 में इन्हें इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी अवार्ड मिला था फॉर द आउटस्टैंडिंग वुमेन। तो ये भी एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है जो आपको देखना है दोस्तों। ठीक है इस, तो आपके सामने इंफॉर्मेशन है जो हमने आपको दिया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे स्टेट लेवल की इंफॉर्मेशन की दोस्तों, और जहां पर आपको हम बताएंगे दोहल तुम्हारे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछेगा, वो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने लॉन्च किया है integrated women sorry integrated water resource action plan, sorry integrated water resource action plan 2023 से 25 दोस्तों। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनेगा, हरियाणा के मुख्यमंत्री ने एकीकृत जल संसाधन कार्य योजना 23-25 का शुभारंभ किया। Integrated water resource action plan, integrated water resource action plan, integrated water resource action plan 2023-25 दोस्तों। ठीक है, इस ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। यहां पर हम क्या बात करेंगे देखिए दोस्तों, हरियाणा चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर जी की बात करें बेटा, will inaugurate the integrated water resource action plan 23-25 under the Amrit Jal Kranti initiative. दोस्तों इसका मतलब क्या है, देखिए हरियाणा में जो पानी की समस्या है उसे रोकने के लिए हम यहाँ वाटर कंजर्वेशन की बात कर रहे हैं, किस तरह से पानी को बचाया जाए हरियाणा में, उसके लिए तो integrated water resource action plan ये किस स्टेट लॉन्च किया, आपका आंसर होगा हरियाणा। इससे ऊपर क्वेश्चन नहीं बनेगा। Integrated water resource action plan launch by the Haryana, बस इतना पढ़िए बस बेटा, ठीक। ये आपका वाटर कंजर्वेशन के लिए है दोस्तों, मानी यानी पानी को बचाने के लिए बस, और इसमें कुछ अलग से नहीं पढ़ना बेटा, ठीक है दोस्तों। चलिए हरियाणा बेटा, capital Chandigarh, chief minister Manohar Khattar ji, governor Bandaru Dattatreya ji, ठीक। हरियाणा में दो नेशनल पार्क हैं, एक आपका सुल्तानपुर नेशनल पार्क और एक आपका कलेसर नेशनल पार्क दोस्तों, ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं।
अब हम कल के एमसीक्यूज की बात करते हैं आपसे, जो हमने आपको पढ़ाया था कल शनिवार। फिर मैं बोल दूँगा बेटा कि पीडब्ल्यू है जो प्लान कर रहा है कि रात वाली क्लास कैसे लॉन्च की जाए, तो उनके प्लान में क्या होगा मुझे नहीं मालूम। देखिए मैंने बोल तो दिया है, अब कब लॉन्च होता है बेटा। देखिए पहला क्वेश्चन हमारे सामने, अकॉर्डिंग टू इंडिया 123, ठीक है, आपसे पूछा गया है the most well, the which brand has retain first position as the India most valuable brand. दोस्तों we have five option, answer क्या होगा बेटा हमारा? तो इसका आंसर हमारा क्या होगा? इसका आंसर होगा Tata group, option number B is the right answer. ठीक, दूसरा क्वेश्चन बेटा हमारा क्या लिखा है, which brand has retain its first position as India's strongest brand. दोस्तों तो यहां पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Answer is Taj, option number A is the right answer. ठीक, who has been appointed as the chairman and MD of Container Corporation of India? Answer is Sanjay Swaroop, option number E is the right answer दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। बोला कि PhonePe has introduce account aggregator services, ठीक है, in which year was PhonePe launch? PhonePe किस ईयर में लॉन्च किया गया था? तो मैंने आपको पढ़ाया था फोन पे 2015 में लॉन्च हुआ था भारत में, option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। Punjab National Bank has propose to raise fund from the sale of up to how many share? How many share? 15 crore है ऑप्शन में, हाँ 15 crore, option number C is the right answer. ठीक है, आगे बढ़े। According to the ICRA report on Indian banking sector, bond issuance by bank are projected to decrease to how much? अच्छा करोड़, तो 90,000 ना, option number is the right answer. मैंने आपको पढ़ाया भी था कि 90,000 करोड़ रुपए से कम की बॉन्ड लॉन्च होगा इस बार। हाँ दोस्तों आगे बढ़े। In order to expand payment option for Indian travelling abroad, the Reserve Bank of India decided to allow issuance of which card? तो ये था आपका RuPay, RuPay prepaid forex card दोस्तों, option number A is the right answer. नाम याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Bar Council of India has signed a MOU with the Bar Council of which country? Answer is England होना चाहिए, option number E is the right answer. In which state the Union Cabinet approved the construction of a new metro line, Huda city centre and cyber city? करीब 6000 करोड़ का ये प्रोजेक्ट है बेटा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Haryana, option number B is the right answer. India emerge as the which number of world largest producer of the crude steel? Answer is second, पहले पे China, option number B is the right answer. According to Union Minister Smriti Irani, government has set up how many one stop centre across the country? इसका आंसर होगा 733, option number E is the right answer. ठीक है। India and Serbia agree to set bilateral trade of 1 billion euro. What is the capital of Serbia? Answer is Belgrade. Option number C is the right answer. सही है, चलिए। Who has been selected for the UNESCO Michel Battis Award? तो ये थे बेटा जगदीश सुधाकर बाकन, ये पहले इंडियन है जिन्हें अवार्ड मिला है दोस्तों, है ना। Option number C is the right answer. The new generation ballistic missile Agni Prime है ना, ठीक है। इट इज विच वेरिएंट? ये छठवां वेरिएंट है, addition, option number C is the right answer. मैंने बताया था आपको ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर होगा।
Uh, कौन सा IIT is building the world first multi sensor earth observation? IIT Madras, option number A is the right answer, दृष्टि नाम इसका। वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे ये मनाते हैं 8 जून को, ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। किस राज्य ने 1000 करोड़ रुपए की लागत से नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना शुरू की है? Answer Uttar Pradesh, option number A हमारा सही आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट, लगभग कितने सालों के, लगभग 3 दशकों के बाद ये हो रहा, ठीक है। भारत ने आखिरी बार मिस वर्ल्ड पेजेंट की मेजबानी किस वर्ष में की थी? 1996 में, option number C, 27 year age, year old के बाद ये हो रहा है भारत में गाइस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, कुछ नहीं है, thank you so much guys. तो आज की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हम कंप्लीट करते हैं। एमसीक्यूज बाद में हम कैसे करेंगे हम देख लेंगे, अभी हम बातचीत कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं आपसे बेटा नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.